दोस्तों, सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है। अब सर्दियों के मौसम में मैंने बचपन से सुनते आ रहे हैं कि भैया सर्दियों का मौसम आपकी हेल्थ के लिए सबसे अच्छा है, क्योंकि इसमें आप जो भी कुछ खाते हैं वो पच जाता है। और सर्दियों का मौसम मुझे इसलिए भी अच्छा लगता है क्योंकि सर्दियों में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनका जूस आप पी के अपनी स्किन को बहुत अच्छा बना सकते हो, चेहरे को और ज्यादा निखार ला सकते हो, और आपके एक्ने वगैरह हुए या फिर आपके रिंकल्स हुए, ये भी इस home remedy, home remedy कहूं इसको, जूस कहूं इसको, या फिर अमृत कहूं, क्या कहूं मुझे समझ नहीं आ रहा है, बट आप वीडियो के अंत में आप समझ जाएंगे कि ये चीज इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। तो दोस्तों, मैं Dr.lalit Kasana आज आपको बताने जा रहा हूं एक ऐसी रेमेडी भी कहूंगा उसको, जूस भी कहूंगा, जिसको अगर आप पूरी सर्दी सर्दी अगर पी लेते हैं तो वो आपकी त्वचा को, आपकी स्किन को एक नया रूप दे देगा। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपको तीन चार चीजें लेनी है। या तो ये जो जूस है ये इजीली अवेलेबल हो जाता है आजकल सर्दियों में किसी भी जूस वाले के पास, नहीं तो आप घर पे ही इसको बना सकते हैं। आपको बस एक जूसर लेना है। जूसर में आपको क्या लेना है, आपको ऐड करनी है तीन चार चीजें। नंबर वन आपका कैरेट। दोस्तों, गाजर सर्दियों में बहुत इजीली अवेलेबल हो जाती है और सबसे बड़ी बात है कि गाजर अपने आप में एक तो विटामिन ए बहुत ज्यादा है उसके अंदर, और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि जो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से बहुत पॉजिटिव इफेक्ट देती हैं, आपकी आई साइट को भी बहुत अच्छे से बनाती हैं। तो आपको एक तो यूज करना है गाजर जूस के लिए, आप गाजर लीजिएगा। एक आपको यूज करना है चकुंदर यानी कि बीट रूट। अब बीट रूट के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि बीट रूट आपको लेनी है थोड़ी सी, ये बहुत अच्छा आपको इफेक्ट देगी, बट बीट रूट कभी भी हमको बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं लेनी है, क्योंकि कई लोग क्या गलती करते हैं, उनको आ, मैंने बहुत सारे लोगों को सुना है कि डॉक्टर बीट रूट जो है खून बढ़ा देती है, तो जिन लोगों को खून कम हो रहा है वो सिर्फ बीट रूट का जूस, बीट रूट का जूस, बीट रूट का जूस पीने लगते हैं। दोस्तों, बीट रूट आपके किडनी पे बहुत ज्यादा, अगर बहुत ज्यादा मात्रा में ले रहे हैं तो किडनी पे नेगेटिव इंपैक्ट डालता है, इसलिए कभी भी बीट रूट हमें ज्यादा नहीं लेना। सपोज आप अगर एक गिलास आप जूस बना रहे हैं तो उसमें सिर्फ ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम आधा ही बीटरूट डालिएगा। अब आधा बीटरूट जो रहेगा वो बहुत थोड़ा सा जूस निकलेगा, बट आधे से ज्यादा आपको नहीं रखना है। इसके अलावा आप क्या करेंगे, अभी आपने लिया है गाजर लिया है और बीटरूट लिया है, इसके अलावा आपको लेना है कच्चा आंवला।
अब कच्चा आंवला क्या करता है, आप सभी को पता है, विटामिन सी बहुत ज्यादा है, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, आपके हेयर्स के लिए बहुत अच्छा है, आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है, इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा है। तो आपको उसमें ऐड करना है एक दो आप जो है कच्चे आंवले। कच्चे आंवले को उसको यूज करने से पहले आप काट जरूर लें क्योंकि उसमें बीज होता है, अदरवाइज उसको ऐसे ही डाल देंगे तो आपके वो जूसर मिक्सर को ही तोड़ देगा, ठीक है। तो उसको आपने क्रैक किया, तोड़ के काट के जैसे भी आपने आंवला ले लिया। अगर आपको खट्टा ज्यादा पसंद है आप पी सकते हैं तो आप तीन भी आंवला कर लीजिएगा, बट बहुत ज्यादा आंवला लेने से वो आपको मतलब आपके एक तरह से जो है आपको लूज मोशन टाइप का कर सकता है, किसी किसी को सूट नहीं करता है। तो मैं एडवाइस करूंगा कि एक या दो ही आप आंवला लीजिएगा। इसके अलावा फिर जो आपको लेना है वो लेना है टर्मरिक, यानी कि कच्ची हल्दी। अब कच्ची हल्दी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार ये कच्ची हल्दी होती कैसी है, क्योंकि अभी तक तो आपने पिसी हुई हल्दी देखी होगी। तो दोस्तों हल्दी जब आती है तो ये बिल्कुल अदरक की तरह, जैसे अदरक बाजार में मिलती है ऐसे ही बनती है। बनती क्या मतलब उगती है, सॉरी बनती नहीं है उगती है। तो ये ऐसे ही उगती है, ऐसे ही आप मार्केट में इजीली आप सर्च करेंगे तो आपको कच्ची हल्दी मिल जाएगी। तो थोड़ी सी आपको लेनी है कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी भी आपको बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं लेनी है क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वापन भी रहेगा और थोड़ी मात्रा में आपको लेनी है। इसके अलावा और क्या ले सकते हैं आप, इसके अलावा बहुत थोड़ी सी उसमें जो है आप अदरक मिक्स कर सकते हैं, तो ये आपका मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा। फिर भी अगर आप इसको मॉर्निंग में ले रहे हैं, और लेने का सही टाइम भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आप इसमें और क्या-क्या चीजें ऐड कर सकते हैं। अगर आप टेस्ट वाइज चाह रहे हैं तो थोड़ा सा जैसा आप इसमें पालक है, पालक आप इसमें थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, और साथ के साथ थोड़ा सा एक टमाटर जो होता है वो टेस्ट को इंक्रीज कर देगा। टमाटर भी आप इसमें जो है एक टमाटर आप यूज कर लो, तो ये पूरा का पूरा जैसे पांच छह गाजर हो गई आपकी, आधा आपका जो है बीटरूट हो गया, दो आंवले आपके हो गए, और आपका साथ में थोड़ी सी जो है वो कच्ची हल्दी हो गई, थोड़ा सा आपका जो है आपने एक टमाटर ले लिया। तो ये सारी की सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से एक पूरा का पूरा वेजिटेबल जूस आपका एक बन जाएगा, जो आपकी इम्यूनिटी को इंक्रीज करेगा, जो आपकी स्किन पे ग्लो लाएगा, जो आपके डाइजेशन को प्रॉपर रखेगा, जो आपके हेयर वाली जो ग्रोथ है उसको भी करेगा। मतलब हेड टू टो जितनी भी आपकी प्रॉब्लम है सारी प्रॉब्लम्स को ये वर्क करेगा, सारी प्रॉब्लम को खत्म करने में आपकी मदद करेगा, और बहुत ही इकोनॉमिकल है, है ना। यानी कि अगर आप इसको घर बनाएंगे तो मुश्किल से मुझे लगता है कि बीस तीस रुपए में ही आपका जो है पूरा का पूरा एक गिलास जूस जो है तैयार हो जाएगा, और बहुत अच्छा है। आप सर्दी सर्दी पीजिएगा, और खाना खाने के बाद आप लेने का कोई टाइम नहीं, आप कभी भी ले सकते हैं, लेकिन हमेशा जो है फ्रूट जूस वगैरह और ये कभी भी आपको रात से रात में नहीं लेने चाहिए। सूरज ढलने से पहले पहले आप इसको ले लीजिएगा और कुछ लोगों को हो सकता है कि इसका स्वाद जो है, टेस्ट इसका पसंद ना आए, तो अगर आपको ऐसा है तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें एक संतरा जो है, संतरा या मौसमी, वो भी आप इसमें जो है मिक्स कर सकते हैं। तो बहुत अच्छे इसके आपको जो है फिर टेस्ट भी थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा और बहुत अच्छा पीने में भी ये लगेगा। तो मैं Dr. Lalit Kasana इसी तरह की वीडियो, इसी तरह की होम रेमेडीज, इसी तरह की अच्छी डाइट आपके लिए लेके आता रहूंगा। बट मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा आप सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।